नमस्कार and welcome to esmartereveryday channel. दोस्तों बिहार कृषि विभाग में दोस्तों यहाँ पर जो है बहुत ही अच्छी खासी वैकेंसी आ चुकी है, जिसमें आपको दोस्तों एग्ज़ाम नहीं देना है। जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग दोस्तों इसमें आपका सिलेक्शन किया जाएगा। मैं इस वीडियो में सिलेक्शन का क्राइटेरिया भी यहाँ पर बताऊंगा, कौन से यहाँ पर फार्मूला को यूज़ करके यहाँ पर आपका सिलेक्शन वगैरह या कह सकते हैं कटा वगैरह निकाला जाएगा। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कौन कौन से पोस्ट में यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरी कंप्लीट जानकारी यहाँ पर देने वाला हूँ। तो चलिए बिना किसी देरी के हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अगर दोस्तों चैनल पे इस पहली बार अगर आप आए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि आपको इस चैनल पर 100% Authentic एंड जेन्युइन ही निकली गवर्नमेंट भर्ती के बारे में ही जानकारी आपको दी जाती है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों मैं आपको ऑफिशियल डाटा भी दिखाऊंगा, ऑफिशियल नोटिफि वेबसाइट पे भी ले जाके आपको डाउनलोड करना भी आपको बताऊंगा, नोटिफिकेशन वगैरह भी सब कुछ यहाँ पर आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे, सबसे पहले हम समझ लेते हैं नोटिस के माध्यम से कौन-कौन से पोस्ट में वैकेंसी आई हुई है और कैसे इसका सिलेक्शन क्राइटेरिया यहाँ पर किया जाएगा, ठीक है। तो सबसे ऊपर आप देख सकते हैं कृषि विभाग और यहाँ पर बिहार पटना, और यहाँ पर देखेंगे बिहार कृषि प्रबंधक एवं प्रसार प्रशिक्षण संस्थान बामोती बिहार पटना, ठीक है। और एक और चीज़ यहाँ पर आपका यहाँ पर डाउट में यहाँ पर क्लियर कर दूं, ये जो वैकेंसी है दोस्तों संविदा पद पर ये निकाला गया है, ठीक है। इसको परमानेंट ना माने, आगे चल के हो सकता है इसको परमानेंट कर दिया जाएगा, ठीक है। और इसमें जो वैकेंसी है दोस्तों जिला प्रखंड स्तर राज्य योजना से मत विभिन्न पदों पर संविदा पर ये जो वैकेंसी है यहाँ पर निकाला गया है और इसके लिए ऑनलाइन ही आपसे रजिस्ट्रेशन मांगे गए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर पद का नाम यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहले पद है दोस्तों प्रखंड तकनीकी प्रबंधक आत्मा योजना के अंतर्गत प्रखंड स्तर पर यह वैकेंसी आई हुई है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं थोड़ा सा यहाँ पर जूम कर दूं ताकि आपको चीज़ें अच्छे से नजर आए। तो यहाँ पर देख सकते हैं 288 यहाँ पर कुल वैकेंसी जो है यहाँ पर निकाला गया है। पशु चिकित्सा एवं पशु विज्ञान में अगर आपकी डिग्री है तो दोस्तों आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें दोस्तों कार्य का अनुभव दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें दोस्तों कार्य का अनुभव भी यहाँ पर मांगा हुआ है। उम्र के बात करें तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपकी जो मैक्सिमम उम्र है सैंतीस वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें हैं। और इस पोस्ट में अगर आप अप्लाई करते हैं तो तीस हज़ार रुपये प्रति महीना आपको वेतन मिलेगा। सेकंड पोस्ट की बात करें दोस्तों तो सेकंड पोस्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं सहायक तकनीकी प्रबंधक, इसमें दोस्तों 587 वैकेंसी है। और यहाँ पर देख सकते हैं इसमें कृषि उद्यान के यही सेम जो है यहाँ पर क्वालिफिकेशन जो मांगी गई है सेम इसमें यहाँ पर मांगी गई है, इसमें भी सैंतीस हज़ार और इसमें दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं पच्चीस हज़ार रुपये यहाँ पर जो प्रति महीना यहाँ पर आपको मिलेगा। और इसमें दोस्तों देख सकते हैं एक्सपीरियंस नहीं बोला गया, इसमें एक्सपीरियंस की आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट वैकेंसी देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर जो है लेखापाल की है, जो राज्य योजना के अंतर्गत प्रखंड स्तर पर वैकेंसी आई हुई है, जिसमें 107 है। और जो भी बीकेएम हमारे साथी जो किए हुए हैं वो इसमें अप्लाई करेंगे। और इसमें भी दोस्तों एक्सपीरियंस वगैरह है तो दोस्तों यहाँ पर जो है आपके लिए बेनिफिट रहेगा। क्यों रहेगा मैं अभी आगे चल के बताऊँगा कि एक्सपीरियंस का कितना क्या यहाँ पर नंबर आपको मिलेगा, ठीक है। इसमें भी देख सकते हैं बाईस हज़ार पाँच सौ।
रुपये मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो है, जैसे कि मैंने शुरुआत में बताया था, इस फॉर्म को यहाँ पर जो है संविदा पे वैकेंसी निकाली गई है। अब इसको अप्लाई कौन करेंगे, देखिए इसके लिए कोई भी, जैसे कि ये बिहार में कृषि विभाग में निकाला गया है तो यूपी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, एमपी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी स्टेट के रहने वाले व्यक्ति जो है इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और जो फॉर्म के व्यक्ति अप्लाई करेंगे वो किस में काउंट किए जाएंगे, जनरल कैटेगरी में काउंट किए जाएंगे। उनको बिहार का जो रिजर्वेशन का जो लाभ है वो उनको नहीं मिलेगा, बस इतना सा यहाँ पर फ़र्क है। और अदर स्टेट वाले अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हैं फॉर्म जो है दोस्तों 15 अप्रैल तक आपको फॉर्म यहाँ पर भरना है, सबमिट करना है 15 अप्रैल तक, ठीक है। और यहाँ पर कोई भी व्यक्ति जो है राज्य के किसी दो जिलों में एक से अधिक पद पर अगर आप आवेदन करना चाहते हैं, क्वालिफिकेशन वगैरह है तो आप आवेदन कर सकते हैं। वेबसाइट यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसी वेबसाइट के माध्यम से आवेदन वगैरह यहाँ पर किया जाएगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें दोस्तों, यहाँ पर ये वेबसाइट है, ठीक है। और यहाँ पर एक और चीज़ यहाँ पर बता रखा है, जैसे कि फॉर्म भरने की लास्ट डेट देख सकते हैं 15 अप्रैल 2023 है, लेकिन इसकी जो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट की जो लिस्ट है वो प्रकाशन की यहाँ पर बात बताई गई है 18 अप्रैल को। इसी प्रकार से आवेदन अपनी आपत्ति डीबीसी कोषांग कृषि विभाग में भेज सकेंगे, यहाँ पर डेट मेंशन है 22 से 23 अप्रैल। और यहाँ पर final list of shortlisted candidate का प्रकाशन होगा 19 अप्रैल 2023 को, ठीक है। और जिसका दायित्व तो यहाँ पर देख सकते हैं डीबीसी कोषांग कृषि विभाग बागमती के अंतर्गत यहाँ पर करेंगे। बाकी सभी का यहाँ पर समय सीमा बता दिया गया है। अब समझते हैं दोस्तों कि इसका सिलेक्शन का कैसे क्या रहेगा। देखिए, अगर आप प्रखंड तकनीकी प्रबंधक और सहायक तकनीकी प्रबंधक पद पर आयोजन करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों उसके लिए यहाँ पर ये फॉर्मूला यहाँ पर बता रखा है कैसे क्या होगा। थोड़ा सा यहाँ पर आपको यहाँ पर पैशन रखना है, मैं सारी चीज़ें आपको क्लियर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपकी जो यहाँ पर कटअप बनेगी या कह सकते हैं मेधा सूची बनेगी वो 100 अंकों पर बनेगी, ठीक है। तो इस पोस्ट के लिए बता रहा हूँ, इस पोस्ट के लिए जो मेधा सूची बनेगी 100 अंकों पर बनेगी। अधिकतम आपकी जो योग्यता है, जो आपकी क्वालिफिकेशन है, उसका यहाँ पर 80 अंक दिए जाएंगे। मान लीजिए यहाँ पर जो है मैट्रिक का यहाँ पर कुछ कितना भी परसेंट आया हो आपके, मान लीजिए 60% आया हो, 65% आया हो, 70% आया हो, उसको जोड़ा जाएगा। इंटरमीडिएट किया होगा उसका परसेंटेज जोड़ा जाएगा, और आपने स्नातक किया है उसका परसेंटेज जोड़ के आपको यहाँ पर 3 से डिवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद मल्टीप्लाई करके 0.80 से यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा। जो डिवाइड 3 करेंगे, जो भी डिवाइड करने पर संख्या आएगी उसको मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा 0.80 से, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया। इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं अगर आपको अनुभव है तो अधिकतम यहाँ पर अनुभव के आधार पर यहाँ पर 10 अंक मिलेगा, ये चीज़ हो गया। तो यहाँ पर 80 तो ये हो गए, 10 ये कितने हो गए, 90 हो गए, और 5 अंक उनको मिलेंगे जो बिहार में यहाँ पर जो है अविस्त विद्यालय महाविद्यालय से यहाँ पर उत्तीर्ण यहाँ पर अभ्यर्थी को नियोजन में प्राथमिकता दी जाएगी। वो कैंडिडेट प्राथमिकता के तौर पर ऐसे अभ्यर्थियों को पाँच अंक दिया जाएगा, समझ गए। और पाँच अंक उनको मिलेंगे जो अतिरिक्त यहाँ पर योग्यता धारक अभ्यर्थी को उच्च उच्चतर शैक्षिक योग्यता स्नातकोत्तर किए हुए हैं, उनको यहाँ पर पाँच अंक और दिया जाएगा। तो हंड्रेड सौ मार्क्स हो गए, अस्सी मार्क्स ये हो गए, अस्सी और दस नब्बे हो गए और दस ये हो गए सौ, तो सौ मार्क्स का ये हो गया अगर आप इस पोस्ट के लिए कोड के लिए अप्लाई कर रहे हो तो, ठीक है, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। इसके अलावा यहाँ पर नीचे जाएंगे तो अलग से पोस्ट कोड, इस पोस्ट कोड के लेखापाल पद के नियोजन के लिए आवेदकों की मेधा सूची यहाँ पर देख सकते हैं सौ अंक पे होगी। लेखापाल के लिए वो दूसरे पोस्ट के लिए था, और लेखापाल के लिए यहाँ पर शैक्षिक योग्यता जो आपकी क्वालिफिकेशन है उसका यहाँ पर 85 अंक रखा गया है, जिसमें फिर से आपका जो टेंथ है यहाँ पर ट्वेल्थ है और स्नातक को जोड़ के तीन से डिवाइड करके 0.85 यहाँ पर कर रहे हैं इस पोस्ट के लिए, लेखापाल के लिए। बाकी सभी कंडीशन सेम है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और क्या कितने वर्ष का अनुभव है तो आपको कितना अंक मिलेगा, ये चीज़ें यहाँ पर निर्धारित करके यहाँ पर पूरा यहाँ पर बता रखा है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों, और आशुलिपिक सह लिपिक का यहाँ पर बता रखा है, जिसमें यहाँ पर देख सकते हैं 75 का यहाँ पर जो है आपका क्वालिफिकेशन रखा गया है, और दक्षता जांच परीक्षा का 10 अंक है, कार्य अनुभव का 10 अंक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें दोस्तों, इसी के आधार पर आपका जो है मेगा सूची जो है यहाँ पर तैयार यहाँ पर किया जाएगा। तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि ऑनलाइन आप कैसे चेक करेंगे। आप जैसे ही दोस्तों आपकी इस वेबसाइट पर आएंगे, यहाँ पर देख सकते हैं बामती एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, और साइड में रिक्वायरमेंट का ऑप्शन दिख रहा है, उसके बाद रिक्वायरमेंट पर जाएंगे, एडवर्टाइजमेंट पर क्लिक कर लेंगे, राइट। तो यहाँ पर देख सकते हैं जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इसके रिगार्डिंग यहाँ पर मैसेज जो है ये आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसके रिगार्डिंग यहाँ पर जो है वैकेंसी आई हुई है, ये हंड्रेड परसेंट यहाँ पर जो है Authentic मैं आपको जानकारी यहाँ पर दे रहा हूँ। अगर आप इस चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो फटाफट जुड़ जाइए, क्योंकि आपको इस चैनल पर जो भी Authentic और यहाँ पर जो जो गवर्नमेंट भर्तियाँ निकलती हैं उसी के बारे में आपको जानकारी दी जाती है। तो।